हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल के ऊपर। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आईबीसी के अंदर कुछ रूल्स जो है चेंजेस लाने का विचार किया है। अभी ये रिपोर्ट आ रही है, आप हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को इनके बारे में पता हो, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको आसान भाषा में जो मेन चीज़ें हैं वो समझाऊंगा, जो कि आपका जानना ज़रूरी है, आपको एक यूज़फुल हो सकता है आपके लिए। तो बिल्कुल इस वीडियो को सबसे पहले तो इस वीडियो के अंदर बने रहे। और एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि ये मेरा चैनल है जिनके बारे में मैं आपको विजिट करना चाहूँगा। मैं ये मेरा अगर आप देखें तो कई वीडियोस जो है अच्छे वीडियोस यहाँ पर मैंने पोस्ट किए हैं, आप उस वीडियो को देख सकते हैं और इसको एक बार विजिट ज़रूर करिए, मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है। कई ऐसे शेयर्स है और तो और तो और जो तीन शॉर्ट वीडियो मैं डेली अपडेट करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिनके कई अच्छे शेयर्स हैं जिन्होंने एक मतलब कि शॉर्ट टर्म में ही पाँच से दस परसेंट के रिटर्न दिए हैं और शॉर्ट टर्म में पाँच से दस परसेंट के रिटर्न जो है वो कम नहीं होते। और कहीं जो है long term video long term investment ideas है, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ है, कहीं जो है यूजफुल जानकारी इसके अंदर है, तो आप इसको एक बार विजिट ज़रूर करें, ये मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है। और मेरे चैनल का जो स्लोगन है वही वो यही है कि लेट्स क्रिएट वेल्थ टुगेदर। तो इसको आप एक बार विजिट ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आप सबसे रिक्वेस्ट है जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और अगर जानकारी अच्छी लगे इस वीडियो की तो इसको ईमानदारी से लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें ऑन द व्हाट्सअप और ट्विटर के जरिए। चलिए इस वीडियो को आगे स्टार्ट करता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एजेंडा है वो रिसोल्यूशन, मतलब कि जो बैंक्रप्सी जितनी भी कंपनी है उनके अंदर जो है उनका केस का रिसोल्यूशन लाने में एक गति लाए, स्पीड लाए, उनके अंदर ऊपर ये विचार कर रही है। और ये जो विचार होगा ये बजट सेशन के अंदर होगा। आगे क्या खास बात है ये आप देख सकते हैं कि बजट 2023 के अंदर government to overhaul insolvency and bankruptcy code in budget session report. और यहाँ पर बताया जा रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट जो है वो कंसल्ट करेगी जजेस को, लेंडर्स को, बैंक्रप्सी रिसोल्यूशन प्रोफेशनल्स को और जो अदर स्टेक होल्डर्स होते हैं उनको कि ये इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड को रिवैम्प करने के लिए। और आगे यहाँ पर बताया जा रहा है कि अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट डेटा, यहाँ पर आप ध्यान से ये आप देख सकते हैं कि आपको बड़ी बड़ी कंपनियाँ तो आप सबको पता है, sintex industries हो गई, future retail हो गया, उनके बारे में आपको पता है। लेकिन ये अगर आप देखें तो यहाँ पर बारह हज़ार आठ सौ इकहत्तर इतने केसेस यहाँ पर अगर देखें तो ये पेंडिंग्स है साल दो, दो, दो अक्टूबर इकतीस और दो हज़ार बाईस तक, मतलब कि इतने सारे केसेस अभी तो पेंडिंग है। अब बड़े बड़े जो कंपनियां हैं उनके बारे में तो हम सबको पता होता है, लेकिन कई छोटी कंपनियां भी होती हैं, तो इतने सारे केसेस जो है अभी पेंडिंग है। और जो 2021 में जो है वो तेरह हज़ार दो सौ ग्यारह था, ये केसेस पेंडिंग थे। तो सिर्फ इतने ही केस अब आप देखें तो पेंडिंग, मतलब कि अभी तक केस सोल्व हो चुके हैं, अभी तक इतने सारे केसेस पेंडिंग है। तो इसी वजह से जो है गवर्नमेंट इसको जो है इसके अंदर एक स्पीड लेना चाहती है और यही बात यहाँ पर बताई गई है।
तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि this step is expected to be taken to, ये स्टेप इसलिए ले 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 आए हैं, मतलब कि गवर्नमेंट का विचार कर रही है to fix the weakness that are witnessed in bankruptcy proceeding. जो ये वीकनेस है इसके अंदर, जो कि इसके अंदर कुछ दिक्कतें आ रही है बैंक्रप्सी प्रोसीडिंग में, और इस इसको इस स्टेप के अंदर इसीलिए जो है इनके अंदर रिसोल्यूशन कुछ सुधार लाना चाहती है फॉर फास्टर रिसोल्यूशन, जो जैसे कि इसके अंदर एक गति आए, एक स्पीड आए, जो कम से कम समय में जो है ये जो प्रोसेस जो है सबके सब हो जाए। आप सब जानते हैं कि अभी कितना ज़्यादा टाइम लग रहा है फ्यूचर रिटेल में, sintex industries में, कई महीनों पहले इसका जो है केस का फाइल हुआ था, अब तक इसका सोल्यूशन नहीं आया है। तो अगर गवर्नमेंट के अंदर कुछ अब आने वाले बजट के अंदर कुछ अच्छे से ऐसे रूल्स लाती है, इसके अंदर चेंजेस लाती है, तो इसके अंदर अच्छी खासी एक देखे तो सब टाइम जो है वो बच बचेगा और सभी इन्वेस्टर को इसके अंदर एक राहत मिलने की उम्मीद है। यहाँ पर आप देखें तो ये दो दिसंबर की अभी अभी की लेटेस्ट ही अपडेट है और यहाँ पर भी वही चीज़ें बताई गई है जो कि हमने पहले ही बताई कि ये सब के सब जो है जजेस है, लेंडर्स बैंक्रप्सी रिसोल्यूशन है, उनको जो है ये लोग कंसल्ट करेंगे और अब इसका जो है प्रपोजल का अवेटेड अभी है। तो यहाँ पर आगे इन एडिशन ये लोग बता रहे हैं कि लाइव मिंट की रिपोर्ट के मुताबिक जो कि इसका इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी का मतलब कि जो बैंक्रप्सी का जो कोड है is expected to be table in parliament during the budget session. ये बजट सेशन के दिनों के अंदर ही जो है वो ये बिल या फिर ये इसकी फाइल जो है ये इसके अंदर चर्चा होगी, यही इसके अंदर बताया जा रहा है। तो बजट सेशन जब भी आएगा तब इसके ऊपर जो है नज़र हम हमारी नज़र ज़रूर बने रहेगी। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि डोमेस्टिक यहाँ पर आप देखें तो जो अगर सब चीज़ें जो है बढ़िया रही, यहाँ पर देखा बताया एज पर प्लान अगर सब चीज़ें बढ़िया रही तो जो डोमेस्टिक इंसॉल्वेंसी है उनके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। और यहाँ पर अभी की एक दिक्कत की बात यह है कि यहाँ पर देख सकते हैं कि मेन कंसर्न है अभी की जो है एक दिक्कत है कि ये लोग जो अभी जो है policy makers is that the professionals who are usually hired, मतलब कि जो प्रोफेशनल ये लोग हायर करते हैं अभी, तो वो जो है usually they are not usually not industry expert, वो इंडस्ट्री के अभी एक्सपर्ट नहीं है because they are not crowd the latter, their longer stay at the company usually doesn't add any value to the operational performance of the business. तो उनके लॉन्गर स्टे की वजह से मतलब कि यहाँ पर आप देखें तो उसके जो बिजनेस है उसके ऑपरेशनल परफॉर्मेंस में कोई भी सुधार नहीं आता क्योंकि वो लोग एक्सपर्ट नहीं है। तो इसी चीज़ के अंदर जो है गवर्नमेंट जो है वो सुधार लाना चाहती है। कंपनी कोई भी हो इसके अंदर देखें तो टाइम लगता है जब भी ये यहाँ पर बैंक्रप्सी के अंदर ये केस फाइल होता है और जितना टाइम लगता है तो उसके जो है बिजनेस के अंदर कुछ भी सुधार नहीं होता, सिर्फ टाइम लगता रहता है। शेयर होल्डर्स होते हैं, रिटेल इन्वेस्टर होते हैं, वो जो लोग जो है राह देखते रहते हैं, परेशान होते हैं। तो इसी वजह से जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है इस प्रोसेस को स्पीड मतलब कि इसको फास्ट इसके अंदर लाना चाहती है और ये अगर प्रोसेस इसके अंदर सुधार हो चुका आ, मतलब कि हो गया तो काफ़ी बेहतर होगा। और यही एक सारे के सारे एक इसके अंदर बात की है। अगर मैं आसान भाषा में समझाऊँ तो ज़्यादा डिटेल में जाने की कुछ ज़रूरत नहीं है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके अंदर एक गति लाना चाहती है, जिनके अंदर की जो ये ज़्यादा दिन लगते थे, कई दिनों के अंदर मतलब कि ये सब केस सोल्व होते थे, तो उनको जो है कम दिनों के अंदर, कम समय के अंदर, कम टाइम के अंदर ये लोग केस को सोल्व कर पाए। और आगे यहाँ पर बताया जा रहा है कि hence the government is reportedly considering revamping the entire insolvency and bankruptcy code in an attempt to address all requirement in one go. इसीलिए मतलब कि ये जो है बैंक्रप्सी कोड के अंदर, इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड के अंदर जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो सुधार लाना चाहती है, एक ही रास्ता, मतलब कि एक ही तरीके से। और यहाँ पर देखें तो till date the insolvency and bankruptcy board of India has modified several rules across areas to make the resolution relatives easy. और इस जो भी इसके जो रूल्स है इसको ये आसान बनाने जा अभी जा रही है और इसका अभी विचार चल रहा है। और ये सारे का सारे विचार इसके जो फाइल्स है वो जो है बजट सेशन के अंदर ही आ, इसके अंदर बात होगी। अगर इसको जो है अच्छे खासी इसके अंदर तो यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि ये जो मैं पहले भी मैंने अपने वीडियो में बताया कि कोई भी केस हो, यहाँ पर मैं अगर आपको लिख दूँ कि यहाँ पर कोई भी केस हो, इंसॉल्वेंसी हो, बैंक्रप्सी हो, जितना गति से जितना जल्दी उसका जो निवारण आ जाए, इनका सॉल्यूशन आ जाए, उतना ही बेहतर रहता है, चाहे वो निवेशक हो चाहे वो कंपनी के प्रमोटर्स हो। क्योंकि जो इसकी देनदारी, इसका जो डेप्ट होता है, एक तो उसका ब्याज इंटरेस्ट रेट जो है वो चढ़ता रहता है, वो एक दिक्कत की बात होती है। जैसे कि फ्यूचर रिटेल के अंदर आपने देखा मार्च महीने के आसपास या फिर उसकी के आसपास जो है इसकी केस फाइलिंग हुई थी, तब से लेकर अब तक इसका जितना भी डेप्ट था उनका इंटरेस्ट जो है वो जो है वो बढ़ता रहता है। तो लेनदारों के पैसे भी फंसे रहते हैं, जो रिटेल इन्वेस्टर है और दूसरे शेयर होल्डर्स है उनको उनके पैसे भी जो है फंसे रहते हैं, क्योंकि कंपनी का भाव, शेयर का भाव नीचे गिर जाता है। तो केस जितना जल्दी सोल्व हो जाए, फिर जो भी फैसला आए उससे जो है सबको फ़ायदा होता है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है अभी इसी बारे में एक सोच विचार कर रही है। अब कई रूल्स जो है इसके अंदर चेंजेस लाने जा रही है और वो विचार भी कर रही है, और वो सारे का सारे विचार उसकी फाइल जो है वो बजट जब आएगा इसके अंदर ये लोग अपनी जो है विचार रखेगी। अब अगर ये बिल पास हो गया, रूल्स और रेगुलेशन के अंदर सुधार आ गया, तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है इसके अंदर। तो आज के वीडियो में यही जानकारी थी। आपके कुछ क्वेश्चन है, प्रश्न है, फीडबैक है, आप नीचे कमेंट कर देख मुझे बता सकते हैं। और आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। और एक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, मैं फिर से रिक्वेस्ट करूँगा एक बार विजिट ज़रूर करें मेरे चैनल को। अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो आपको लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लें। और एक चीज़ और, मैं किसी भी शेयर की, इस सारे के सारे बैंक शेयर, चाहे फ्यूचर रिटेल हो चाहे sintex industry हो, किसी भी शेयर के अंदर मैं कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। मैं ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ कि आप बाई करो और ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ कि बाई न करो, क्योंकि एनसीएलटी के थ्रू अभी ये केस चल रहा है, तो ऊँट किस करवट बैठेगा, इसके अंदर फ़ायदा हो सकता है या नहीं हो सकता, ये मैं नहीं बता सकता। इसलिए मैं कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। और आज के वीडियो में इतना ही। आप जो भी ट्रेड ले, मैं हमेशा डिस्क्लेमर देता हूँ, उससे पहले अपनी खुद की रिसर्च करें, उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.